ठीक है भाई, चलो देखो ध्यान से। सबसे पहला रूल इस चैप्टर का, थोड़ा आ, इस चैप्टर में ना थोड़ा कंसंट्रेट करना पड़ेगा, थोड़ा रटिए वटिए मत, समझिए, बड़ा मजा आएगा। इस चैप्टर को ध्यान से समझिएगा, बहुत इंटरेस्टिंग है हाँ, और जल्दी कंप्लीट भी होता है। और एग्जाम के व्यू से चार से पाँच क्वेश्चन आते हैं। एक कहानी सुनाऊँगा, कहानी आप सभी को आता भी है। देखिए ध्यान से, इस चैप्टर को सबसे पहले आप पाँच भाइयों में डिवाइड कर दीजिए। चैप्टर का पहला रूल, TRICKS नंबर वन, इस चैप्टर में सबसे पहले आप Plant Kingdom को पाँच भाई एल्गी, ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म में डिवाइड कर दीजिए। इतना कर लीजिएगा। और एक लाइन में लिख दे रहा हूँ, ये इवोल्यूशन है, ये व्हाइट वाला इवोल्यूशन की लाइन है। तो सबसे पुराना मेंबर एल्गी है, एल्गी के बाद में ब्रायो आया, ब्रायो के बाद में टेरिडोफाइट्स आए, फिर जिम्नोस्पर्म आया, फिर एंजियोस्पर्म आया। यानी ये पूरा चैप्टर पाँच भाइयों की कहानी, पाँच भाइयों की कहानी है। थोड़ा लॉजिकल सीखो। अर्थ पे सबसे पहले आया मोनेरा किंगडम। अर्थ पे सबसे पहले आया मोनेरा किंगडम। न्यूक्लियस भी नहीं था, सेल ऑर्गेनल्स भी नहीं थे, वो खराब था, ना न्यूक्लियस था ना सेल ऑर्गेनल्स थे। तो वही मोनेरा का किंगडम कन्वर्ट हो गया यूनिसेलुलर एल्गी में, एक सेल के एल्गी में कन्वर्ट हो गया। जो बैक्टीरिया है वो तो खराब है, न्यूक्लियस भी नहीं है, सेल ऑर्गेनल्स भी नहीं है, काम कैसे करे? तो जो मोनेरा किंगडम का मेंबर था उसने अपने अंदर ट्रू न्यूक्लियस बना लिया, सेल ऑर्गेनल्स बना लिए, और वही अब यूनिसेलुलर एल्गी में कन्वर्ट हो गया। आपकी एनसीईआरटी यूनिसेलुलर एल्गी क्लामाइडोमोनस और क्लोरेला का एग्जाम्पल भी देती है। क्लामाइडोमोनस और क्लोरेला, क्लामाइडोमोनस और क्लोरेला ये दोनों यूनिसेलुलर एल्गी है, ये दोनों यूनिसेलुलर एल्गी है। लेकिन यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म अकेला कितना दिन काम करेगा भाई? इसलिए यूनिसेलुलर जो एल्गी है वो कन्वर्ट हो गया, वो कन्वर्ट हो गया कॉलोनियल में, कॉलोनी बनाने लगे, बहुत सारे मिलकर के काम करने लगे, कॉलोनियल एल्गी बना। आपके नीट के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, कि कॉलोनियल एल्गी का नाम बताइए, कॉलोनियल एल्गी का एग्जाम्पल बताइए। आपके एनसीईआरटी में फिगर भी है, फिगर को देखिए, नीट के एग्जाम में क्वेश्चन भी था। वो है बच्चा वॉल्वॉक्स। वो क्या है बच्चा? वॉल्वॉक्स। इसके अलावा भी है, आपको याद नहीं रखना है। इसके अलावा भी है, उसको याद नहीं रखना है। जब आप आकाश के मॉड्यूल को पढ़ेंगे तो वहां पे एक वर्ड आएगा, थोड़ा हाई फाई वर्ड एनसीईआरटी में नहीं है, कि इस कॉलोनी के अंदर में मेंबर फिक्स है, इस कॉलोनी के अंदर में मेंबर फिक्स है, ये कॉलोनी के अंदर में मेंबर फिक्स है भाई, पांच हजार मेंबर है तो पांच हजार फिक्स है, चेंज नहीं होगा। इसी जब कोई कॉलोनियल एल्गी बनता है, मेंबर फिक्स्ड होते, इसी इवेंट को कहते हैं सिनोबियम। इसी वर्ड को एक वर्ड कहा जाता है, इसी चीज को सिनोबियम वर्ड से रिप्रेजेंट करते। कॉलोनी के अंदर में नंबर फिक्स्ड है, हमें डिटेल में नहीं जाना है, एनसीईआरटी में नहीं है, नहीं पढ़ेंगे। तो फिर से मैं बोल रहा हूं कि सबसे पहले एल्गी आया वो यूनिसेलुलर था, क्लामाइडोमोनस और क्लोरेला, क्लामाइडोमोनस और क्लोरेला। लेकिन काम का बंटवारा किया जाए, बहुत सारे एल्गी पास में मिलकर रहिए, क्या बन गया? कॉलोनियल बन गया, एग्जाम्पल वॉल्वॉक्स। लेकिन कॉलोनियल से अच्छा था मल्टी सेलुलर बन जाइए, फिलामेंटस बन जाइए, ब्रांच बन जाइए, कारा बन जाइए, स्पायरोगायरा बन गए, फिलामेंटस बन गए, मल्टी सेलुलर बन गया। काम और आसान कर देते हैं इवोल्यूशन में। और कुछ एल्गी तो हंड्रेड मीटर तक लंबे हो गए, समुद्र में, ओशन में ऐसे भी एल्गी पाए गए जो सौ सौ मीटर लंबे थे। सोचिए, तो आप बोलेगा सर आ, सौ मीटर का हमने एल्गी तो नहीं देखा है। तो सौ मीटर का एल्गी सभी नहीं है, कुछ स्पेशल एल्गी का ग्रुप है जिसे एनसीईआरटी केल्प कहती है, जिसे एनसीईआरटी ब्लैक पॉइंट में केल्प कहती है। सर केल्प क्या है? केल्प एल्गी का ग्रुप है। केल्प कोई एक सिंगल ऑर्गेनिज्म नहीं है, केल्प एक ब्राउन एल्गी का ग्रुप है। तो केल्प एक्चुअली में ब्राउन एल्गी का ग्रुप है जिसमें बड़े साइज के एल्गी पाए जाते हैं, बड़े साइज के। आपको हैरान होना पड़ेगा, ये एल्गी समुद्र में जब रहते हैं तो पानी के जहाज को भी पलट सकते हैं। फिर से मैं बोल रहा हूं, ये केल्प इतना खतरनाक है जो ओशन में रहता है, ये पानी के जहाज को भी पलट सकने की ताकत रखते हैं। हाँ, तो बहुत ध्यान से सुनिए, एनसीईआरटी में मैच कीजिएगा। इवोल्यूशन में एल्गी आया, एल्गी सबसे पहले यूनिसेलुलर बने, एग्जाम्पल याद रखिएगा क्लामाइडोमोनस का, क्लोरेला ना, यूनिसेलुलर याद रखिएगा क्लामाइडोमोनस क्लोरेला का, एडवांस होके बना कॉलोनियल, एग्जाम्पल याद रखिएगा। एनसीईआरटी में एक ही है वॉलवॉक्स, इसी को रोलिंग एल्गी कहते हैं, ये चलता हुआ दिखता है क्योंकि इसके मेंबर में फ्लैजिला है, तो ये एक साथ सभी लोग चलते हुए दिखेंगे। चलिए, कॉलोनियल से अच्छा था मल्टी सेलुलर, मल्टी सेलुलर कुछ बहुत बड़े बन गए, समुद्र में ही रह गए और बड़े बन के केल्प में कन्वर्ट हो गए, सौ सौ मीटर वाले लंबे चौड़े। लेकिन सुनिए, एल्गी कभी ना रूट बनाया, ना स्टेम बनाया, ना लीफ बनाया। फिर से मैं कहता हूं, एल्गी ने ना ही रूट बनाया, ना ही स्टेम बनाया, ना ही लीफ बनाया। इसके अंदर रूट स्टेम लीफ पता ही नहीं है, बनता ही नहीं है। इसलिए एल्गी को पुराने भाषा में हम थैलोफाइटा कहते थे, थैलोफाइटा। इस ग्रुप का नाम क्या था? थैलोफाइटा। अब नई एनसीईआरटी ने नहीं यूज किया, पुराने जमाने में थैलोफाइटा वर्ड यूज किया जाता था। मतलब सर थैलोफाइटा मतलब होता क्या है? मतलब वो स्ट्रक्चर जिसके अंदर में ना रूट हो, ना स्टेम हो, ना लीफ हो, उसे थैलस कहते हैं। उस प्लांट के ग्रुप को थैलोफाइटा कहते हैं। चलो भाई, एल्गी पानी में रहते रहते बोर हो गया, एल्गी पानी में रहते रहते बोर हो गया भाई। कितने दिन पानी में रहे? न्यूट्रिएंट खत्म हो रहे। बोले सर न्यूट्रिएंट कैसे खत्म हो रहे? ये तो फोटोसेंस करता है, ऑटोट्रॉफिक है। अरे भाई पानी के अंदर में नाइट्रेट होना चाहिए। सबसे बड़ी problem sunlight, sunlight deep ocean तक पहुंच नहीं पाएगी, अंदर में न्यूट्रिएंट की कमी है। इस न्यूट्रिएंट की खोज के लिए ये एल्गी मिट्टी में आ गए, सॉइल में आ गया। एल्गी पानी से निकला, मिट्टी में आ गया, और मिट्टी में आने के बाद में इसका नाम पड़ा ब्रायोफाइट्स। मिट्टी में आने के बाद में क्या नाम पड़ा? ब्रायोफाइट्स। इसी को आप कहते हैं ड्रोसोफिला ऑफ Plant Kingdom. आ, नहीं नहीं नहीं, एम्फीबियंस ऑफ Plant Kingdom. इसी को कहते हैं बच्चा amphibians of Plant Kingdom. Sir क्यों? बहुत इंटरेस्टिंग कहानी है, बहुत इंटरेस्टिंग कहानी है। इंटरेस्ट क्रिएट करो, धीरे धीरे इंटरेस्ट क्रिएट करो। प्रॉब्लम कहां है? ब्रायोफाइट मिट्टी में था, मिट्टी में आ तो गया, लेकिन बेटा सक्सेस नहीं हो पाया।
सक्सेस नहीं हो पाया, याद रखिएगा। आ तो गए बच्चा। हाँ लेकिन सक्सेस नहीं कर पाया। सर क्यों? प्रॉब्लम था रिप्रोडक्शन, वो भी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में प्रॉब्लम हो गया। सर कैसे? सोचिएगा ध्यान से, एनसीईआरटी में बहुत अच्छा सा लाइन लिखा है, इसे मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं, इसे मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा। एल्गी में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करना है तो ये बना मेल गैमेट्स मोटाइल है, फीमेल गैमेट्स नॉन मोटाइल है। ध्यान से सुनिए, मेल गैमेट्स मोटाइल है और फीमेल गैमेट्स नॉन मोटाइल है। सर कैसे मेल से फीमेल तक पहुंचेंगे? पानी में स्विम करके, तैर करके, पानी में तैरेंगे और फीमेल गैमेट्स तक पहुंच जाएंगे और दोनों में होगा फर्टिलाइजेशन। ब्रायो तो बेटा मिट्टी में आ गया, ब्रायो मिट्टी में है, मेल गैमेट्स मोटाइल है, फीमेल गैमेट्स नॉन मोटाइल है। अरे भाई मीडियम नहीं है ना, मीडियम तो है नहीं, तो जाओगे कैसे यहां से यहां? एल्गी तो पानी में था और पानी में तैर करके पहुंच जाएगा, और ब्रायो तो मिट्टी में है, तो मिट्टी में कैसे तैरोगे? मीडियम तो नहीं है ना। इसलिए ब्रायोफाइट अपना फर्टिलाइजेशन के लिए किस पे डिपेंडेंट है? वाटर पे। वाटर नहीं है मिट्टी में, फर्टिलाइजेशन नहीं होगा। इसलिए एनसीईआरटी का लाइन पढ़िए, ब्रायोफाइट वहीं ग्रो करेगा जहां कूल प्लेस होंगे, जहां डैम प्लेस होगा, जहां सैडी प्लेस होंगे। बोले सर क्यों? जहां पानी होगा, जहां बच्चा पानी होगा वहीं ब्रायोफाइट ग्रो करेगा, क्योंकि फर्टिलाइजेशन के लिए पानी चाहिए, पानी तो है नहीं, एल्गी को कोई दिक्कत नहीं था। अरे भाई तुम मुंह उठा करके मिट्टी पे आ तो गए ब्रायोफाइट, फर्टिलाइजेशन कैसे करोगे? मेल फीमेल तक पहुंचेगा कैसे? फर्टिलाइजेशन के लिए पानी चाहिए, इसलिए ये सूखे जगह पे, ड्राई जगह पे ग्रो ही नहीं करेंगे। सेम प्रॉब्लम टेरिडोफाइट्स में रह गया, ध्यान से सुनिए, सेम प्रॉब्लम टेरिडोफाइट्स में रह गया। एनसीईआरटी बहुत ब्यूटीफुल लाइन लिखती है एक चीज, ब्रायो टेरिडोफाइट में भी मेल गैमेट्स मोटाइल है, फीमेल नॉन मोटाइल है। आखिर यहां से यहां पहुंचोगे कैसे? पानी चाहिए ना, मीडियम क्या चाहिए? पानी चाहिए। आपकी एनसीईआरटी टेरिडोफाइट्स में एक लाइन कोट करती है, समझाती है कि अर्थ में ब्रायोफाइट और टेरिडोफाइट ज्यादा नहीं पाए गए। नैरो ज्योग्राफिकल रीजन, एनसीईआरटी का लाइन है नैरो ज्योग्राफिकल रीजन, अर्थ में ये कुछ ही जगह पे ब्रायो टेरिडो पाए गए।
सर क्यों? क्योंकि दे आर रिस्ट्रिक्टेड, वो ग्रो नहीं कर पाए क्योंकि वो पानी पे डिपेंडेंट थे। तो जहाँ भी ड्राई प्लेस होगा ना ब्रायो ग्रो करेगा ना टेरिडो ग्रो करेगा, ना ब्रायो ग्रो करेगा ना टेरिडो ग्रो करेगा। इसलिए एनसीईआरटी के लाइन को पढ़िए, जहाँ टेरिडो स्टार्ट होता है, सेकंड पे फिगर पूरा दिया है, उसके दूसरे पेज पे जाइएगा तो पहला पैराग्राफ में लिखा है कि ब्रायो टेरिडो इस अर्थ पे ज्यादा ग्रो ही नहीं कर पाए क्योंकि फर्टिलाइजेशन के लिए पानी चाहिए था, और ये पानी अगर नहीं होगा तो ना ब्रायो ग्रो करेगा ना टेरिडो ग्रो करेगा। तो तुम्हारे दिमाग में चलेगा सर जिम्नोस्पर्म में ऐसा क्या हो गया, सर एंजियोस्पर्म में ऐसा क्या हो गया? बहुत अच्छा क्वेश्चन है सर, ऐसा क्या हो गया जिम्नो और एंजियो में? तो मैं इस चैप्टर में हर बार रेफरेंस एंजियो का लूँगा। सर क्यों एंजियोस्पर्म बार बार क्यों रेफरेंस लोगे? क्योंकि क्लास ट्वेल्थ में आपने एंजियोस्पर्म का लाइफ साइकिल बहुत डिटेल से पढ़ा है, बहुत डिटेल से पढ़ा है। मैं बार बार आपको रिकॉल करूँगा, कंपेयर करूँगा। आपने पढ़ा था एंजियोस्पर्म में कुछ पॉलन ग्रेन बनते हैं, बड़ा सा वेजिटेटिव सेल बनता है और उसके अंदर छोटा सा सेल जनरेटिव सेल बनता है। याद कीजिए, बड़ा सा सेल वेजिटेटिव सेल है, छोटा सेल जनरेटिव सेल है। Two celled stage pollen grain, याद कीजिए एनसीईआरटी का लाइन। 60% एंजियोस्पर्म में जो एक सेल वेजिटेटिव सेल है बड़ा वाला, छोटा वाला जनरेटिव सेल है। बोले हाँ सर याद है। अब ध्यान से सुनिए, यही पॉलन ग्रेन स्टिग्मा पे गिरेगा, अंदर में स्टाइल है, अंदर में ओवरी है, ओवरी के अंदर में ओव्यूल है, और इस ओव्यूल के अंदर कुछ आपने पढ़ा है कि कुछ होते एम्ब्रियो सैक और उसके अंदर होता है फीमेल गैमेट्स। आपने पढ़ा है ना, फीमेल गैमेट्स है। पॉलन ग्रेन गिरेगा स्टिग्मा पे और जो वेजिटेटिव सेल है वो इलोंगेट होगा, पॉलन ट्यूब बनाएगा। ऐसा ही होता है ना, वेजिटेटिव सेल खींच करके लंबा हो गया, पॉलन ट्यूब बनाया, और पॉलन ट्यूब में जनरेटिव सेल डिवाइड करके दो मेल गैमेट्स बनाता है, दो मेल गैमेट्स बनाता है। अब धीरे धीरे पॉलन ट्यूब खींच करके लंबा होते जाएगा, पॉलन ट्यूब लंबा होते जाएगा। देखिए ऐसे ही है ना एनसीईआरटी का फिगर, पॉलन ट्यूब खींच करके लंबा होते जा रहा है, मेल गैमेट्स पॉलन ट्यूब के हेल्प से, पॉलन ट्यूब के हेल्प से फीमेल तक पहुंचेगा।
तो क्या यहाँ वाटर की ज़रूरत है? क्या यहाँ कोई मीडियम की ज़रूरत है? मेल गैमेट पॉलन ट्यूब के हेल्प से खींचा चला रहा है और फीमेल तक पहुँच जाएगा। ऐसे फर्टिलाइजेशन को आप कहते हैं बच्चा सिफोनोगेमी, सिफोन, सिफोनोगेमी। गेमी का मतलब मैरिज, जहाँ मेल गैमेट्स मैरिज के लिए जा रहा है, शादी के लिए जा रहा है, फर्टिलाइजेशन के लिए जा रहा है, पॉलन ट्यूब उसे ले जा रहा है। जिम्नो में भी सेम कहानी होगा, पॉलन ट्यूब इलोंगेट होते जाएगा और मेल गैमेट्स उसी उसी पॉलन ट्यूब के हेल्प से आगे बढ़ते जाएगा। लेकिन एल्गी में क्या ऐसा हुआ था? ब्रायो में ऐसा हुआ, टेरिडो में नहीं हुआ? वहाँ कोई पॉलन ट्यूब नहीं बने। भैया अपना अपना रास्ता पकड़ लो, मेल गैमेट फीमेल तक पहुंचो, खुद से पहुंचो, तैर करके पहुंचो। ब्रायो खुद से तैर करके पहुंचो पानी के हेल्प से। टेरिडो खुद से पहुंचो पानी के हेल्प से। कोई पॉलन ट्यूब नहीं है, कोई पॉलन ग्रेन नहीं है। तो जब आप थोड़े से हायर पार्ट को पढ़ते हैं, एल्गी में मेल गैमेट पानी के हेल्प से जा रहा है फीमेल तक, ऐसे को कहते हैं जू आइडोगेमी। जू आइडोगेमी, पानी के हेल्प से जाना। अरे एल्गी तो पानी में ही है ना, पानी में तैर करके पहुँच जाएगा, एल्गी को कोई प्रॉब्लम नहीं है, एल्गी को कोई प्रॉब्लम नहीं है। ब्रायो तू अपना समझ, टेरिडो तुम अपना समझ। ब्रायो फंस गया, पानी से जाना है, मेल गैमेट को तैर करके पानी से जाना है, लेकिन ये तो सूखा जगह है, जाएगा कैसे? पानी नहीं है, फर्टिलाइजेशन नहीं होगा। टेरिडो को भी सेम प्रॉब्लम है, पानी नहीं है, फर्टिलाइजेशन कैसे होगा? पानी चाहिए ना, तो ये भी जूआइडोगेमी, पानी में तैर करके जाइए। टेरिडो पानी में तैर करके जाइए। जिम्नो बोला अरे ये तो फंस जाएँगे हम, हम पानी वानी के चक्कर में नहीं फंसेंगे, हम भैया बनाएँगे पॉलन ग्रेन, और पॉलन ग्रेन बनाएगा पॉलन ट्यूब, और ट्यूब के टिप पे बैठ जाएँगे और मजे से पॉलन ट्यूब आगे बढ़ेगा, हम भी आगे बढ़ेंगे। हम सिफेनोगेमी से करेंगे, पॉलन ट्यूब लेके जाएगा। अब मुझे बताइए इन पाँचों में कहां कहां पानी का नीड है फर्टिलाइजेशन के लिए, यहां कहां कहां पानी का नीड है फर्टिलाइजेशन के लिए? तो बोलेंगे सर जहाँ मेल गैमेट्स मोटाइल है, एल्गी पानी चाहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं, हम तो पानी में ही है। फंस गया ब्रायो और टेरिडो, फंस गया ब्रायो और टेरिडो। इसलिए एनसीईआरटी का लाइन को पढ़िए।
नैरो ज्योग्राफिकल रीजन, अर्थ में ज्यादा ग्रो नहीं किया, जिम्नो एंजियो एडवांस थे थोड़ा, पॉलन ट्यूब से आगे बढ़ गया। एक बड़ा इंटरेस्टिंग कहानी है और मुझे आप आंसर करके बताइएगा। एल्गी में मेल गैमेट्स मोटाइल या नॉन मोटाइल? मेल गैमेट्स बेटा, फीमेल तो हर जगह नॉन मोटाइल होती है। ब्रायो में बताइए, टेरिडो बताइए, जिम्नो बताइए, एंजियो बताइए। एक बार नीट में क्वेश्चन आया था, ध्यान से सुनिए। फीमेल गैमेट सभी जगह बेटा non motile, non motile, non motile. Sir कैसा फर्टिलाइजेशन हो रहा है सर? अरे कैसा है? उगेमस, उगेमस हो रहा है, मेल छोटा फीमेल बड़ी, आइसो एनाइसो उगेमस पढ़ा है ना। तो मेल जो है मोटाइल है, छोटा है, पानी से जा रहा है तो मेल गैमेट मोटाइल। ब्रायो पानी से जा रहा है, तैर करके जा रहा है, मोटाइल। टेरिडो पानी से जा रहा है, तैर करके जा रहा है, मोटाइल। जिम्नो में बोला गया तू टेंशन मत ले, पॉलन ट्यूब बनाया जा रहा है तेरे लिए और तू पॉलन ट्यूब के हेल्प से जाना, तो क्यों तय क्यों मोटाइल बनेगा सोचिए। कोई नाव के अंदर बैठे हुए हो, नाव पानी में तैर करके जा रहा है, तो नाव में आप चलने लगोगे तो क्या जल्दी पहुंच जाओगे? क्या ये मेल गैमेट मोटाइल हो जाएगा तो जल्दी पहुंच जाएगा? इवोल्यूशन समझिए। जिम्नो में पॉलन ट्यूब से मेल गैमेट जा रहा है तो मोटाइल क्यों बनना चाहते हो सर? नॉन मोटाइल। और एंजियोस्पर्म में आपकी एनसीईआरटी क्लास ट्वेल्थ की लिखती भी है कि पॉलन ट्यूब में दो मेल गैमेट्स बने, नॉन मोटाइल बने, स्लाइटली थोड़े से साइज में भी डिफरेंस बना, एक छोटा थोड़ा सा एक बड़ा। तो एक बार क्वेश्चन आ गया कि मेल गैमेट्स कहां मोटाइल है, तो जो पानी से जाएगा, जो ट्यूब से जा रहा है तो क्यों मोटाइल बनेंगे? लेकिन एक बार नीट में क्वेश्चन आया थोड़ा खतरनाक सा, नीट में क्वेश्चन आया खतरनाक सा। जिम्नोस्पर्म का एक मेंबर है, पुराना मेंबर है, बेवकूफ है, साइकस, और एक मेंबर है बच्चा पाइनस। हम लोग ढेर सारा डिफरेंस पढ़ेंगे। साइकस ने क्या किया? साइकस ने पॉलन ट्यूब बनाया, पॉलन ट्यूब में मेल गैमेट्स भी बनाए और बेटा मोटाइल बना दिया। बताइए, बताइए क्या हुआ, क्या फायदा है? अरे बेटा नौ से जाना ही है तुम्हें, पानी में नौ तैर रहा है, जाना ही है, तो क्यों मोटाइल बनाए हो?
पाइनस एडवांस है, पाइनस ने पॉलन ट्यूब बनाया, मेल गैमेट्स नॉन मोटाइल बनाए, नॉन मोटाइल बनाया। तो ये चीज को बहुत अच्छे से रियलाइज कीजिए, यही बच्चा इवोल्यूशन है। धीरे धीरे चीजों को आगे बढ़ना, यही तो इवोल्यूशन कहलाता है। चलिए सेकेंड पार्ट पे आए, सेकेंड पार्ट पे आए, ध्यान से, ध्यान से देखिए, मैं फिर से क्लियर करता हूँ। चलिए कोई नहीं, हम लोग बार बार एक ही चीज को पढ़ना है ना, इवोल्यूशन को अच्छे से समझना है। एल्गी ने ना रूट बनाया, ना स्टेम बनाया, ना लीफ बनाया, और ना कोशिश की। एल्गी ने ना रूट बनाए, ना स्टेम बनाया, ना लीफ बनाया। ब्रायो ने तो कम से कम कोशिश की, ब्रायो के कुछ मेंबर, ध्यान से सुनिए, एनसीईआरटी का वर्ड है, ब्रायो के कुछ मेंबर, उसने बेटा कोशिश की, उसने रूट बनाने की कोशिश की, स्टेम बनाने की कोशिश की, लीफ बनाने की कोशिश की। हालाँकि कुछ मेंबर नहीं बना पाए, तो एनसीईआरटी उसी के लिए वर्ड यूज करता है थैलोइड। ब्रायो के कुछ मेंबर, पुराने मेंबर थैलोइड हैं, रूट स्टेम लीफ नहीं बन पाया, कुछ मेंबर ने कोशिश की, लेकिन बच्चा रूट फॉल्स कहलाएगा, स्टेम फॉल्स कहलाएगा, लीफ फॉल्स कहलाएगा। सर फॉल्स क्यों कहेंगे? सर रूट बनाया ना, एनसीईआरटी में बेटा बहुत अच्छा सा फिगर बनाया है, ब्रायोफाइट में चार फिगर हैं, चौथे नंबर का फिगर देखिए स्फैग्नम वाला, एकदम बच्चा आपको रूट दिखेगा, स्टेम दिखेगा, लीफ दिखेगा। सर आप इसे फॉल्स क्यों कहते हो, झूठा क्यों कहते हो? मुझे तो क्लियर कट दिख रहा है ना, मैं क्लियर कर रहा हूँ। मैं ब्रायोफाइट ने जो रूट बनाया फॉल्स है, स्टेम फॉल्स है, लीफ फॉल्स है। सर क्यों? क्लियर कीजिए। दो चीज मैं बताऊँगा। इस रूट में बेटा जाइलम फ्लोएम नहीं है, स्टेम में जाइलम फ्लोएम नहीं है, लीफ में जाइलम फ्लोएम नहीं है, इसलिए मैं इसे फॉल्स कहता हूँ। अब समझ में आए? रूट में जाइलम फ्लोएम नाम का टिश्यू नहीं आया है, स्टेम में नहीं आया है, लीफ में नहीं आया है, इसलिए मैं फॉल्स कहता हूँ। उस रूट का नाम मैं राइजोइड कहता हूँ, स्टेम का नाम कोलॉइड कहता हूँ, लीफ का नाम फोलॉइड कह देता हूँ। मतलब बनाया उनाया तो था लेकिन झूठा है भाई, मैं मानूँगा ही नहीं। तो पहली बार ध्यान से सुनिए, पहली बार टेरिडोफाइट आता है जिसने रूट, स्टेम और लीफ बनाया। ट्रू वाले, फॉल्स नहीं। टेरिडोफाइट ने पहली बार ट्रू रूट, स्टेम और लीफ बनाए। ध्यान से देखिए, लीफ बनाया, रूट बनाया, स्टेम बनाया।
टेरिडोफाइट को पता चल गया, अरे भाई रूट स्टेम लीफ अच्छा चीज़ होता है, पानी एब्जॉर्ब करेगा, सपोर्ट देगा, ये फोटोसेंस करेगा। होड़ मच गया, कोई तीन फीट के बन गए, कोई पाँच फीट के बन गए, अरे जितना लंबा बनेंगे, जितना लंबा बनेंगे फोटोसेंस उतना अच्छा होगा। प्लांट जितना लंबा बनेगा फोटोसेंस अच्छा करेगा। लेकिन प्रॉब्लम है ना, तुम मिट्टी से पाँच मीटर लंबा तो बन गए, लेकिन प्रॉब्लम है पानी तो नीचे है, वाटर तो नीचे है ना, तो पानी को लीफ तक कैसे पहुंचाओगे? और खाना लीफ में बनेगा ना, तो खाने को खाने को रूट तक कैसे लाओगे? इसलिए यहाँ दो पाइप बना। यहाँ पहली बार जाइलम और फ्लोएम नाम के टिश्यू बने, क्योंकि प्लांट लंबे होते जा रहे थे, और प्लांट लंबा होगा तो पानी ले जाने के लिए पाइप सिस्टम चाहिए। ब्रायो तो बेटा एकदम छोटा मोटा था, मिट्टी में दबा हुआ था, डिफ्यूजन से ही काम चला ले रहा था, लंबाई उसकी ज़्यादा नहीं होती। डिफ्यूज किया, कुछ टिश्यू होते, उस टिश्यू से ही पानी चला जाता है। लेकिन टेरिडोफाइट तो लंबे चौड़े थे, एनसीईआरटी में देखिए ना, इक्विसिटम का फिगर है, स्लैजिनेला का फिगर है, क्या लंबे आपको नहीं दिख रहे हैं? अरे इतना लंबा बना लिया तो पानी कैसे ले गया? तो हमने वेस्कुलर टिश्यू बनाया, पहली बार वेस्कुलर टिश्यू टेरिडोफाइट ने बनाया। रूट में भी जाइलम फ्लोएम, स्टेम में भी है, लीफ में भी है, तो मैं नाम दूँगा true root, true stem, true leaf. चीजें समझिए, यही इवोल्यूशन है। तो पहली बार टेरिडोफाइट ने जाइलम फ्लोएम नाम का टिश्यू बनाया। अब इवोल्यूशन की सबसे खासियत बात क्या है, सबसे अच्छी चीज क्या है? अरे इवोल्यूशन में एक अच्छा चीज आ गया, आगे कंटिन्यू कर लो, रख लो, जिम्नो रख लो रे भाई, अच्छा चीज है रूट स्टेम लीफ। जिम्नो भी रूट स्टेम लीफ बनाएगा और रूट स्टेम लीफ बनाएगा, लंबे चौड़े प्लांट बनेंगे। अरे 130 मीटर का प्लांट अभी बनाएगा जिम्नोस्पर्म, दुनिया का सबसे लंबा प्लांट बनाने वाला है, तो जाइलम फ्लोएम होगा ना। इसका बड़ा भाई आएगा एंजियोस्पर्म, बोलेगा हम भी रूट स्टेम लीफ बनाएँगे, हम भी जाइलम फ्लोएम बनाएँगे। तो इवोल्यूशन में इन तीन प्लांट में ध्यान से देखिए, टेरिडो, जिम्नो और एंजियो, इन तीन प्लांट ने जाइलम फ्लोएम बनाया, इन तीनों को कहते हैं ट्रैकियोफाइटा। इन तीनों प्लांट को कहते हैं बच्चे लोग ट्रैकियोफाइटा।
क्योंकि इनमें जाइलम है, फ्लोएम है। इन दोनों में एल्गी, एल्गी को तो दिक्कत ही नहीं था। देखो एल्गी को कोई दिक्कत नहीं, एल्गी 100 मीटर का एल्गी है, कोई दिक्कत नहीं है। सर पानी कैसे मिलेगा? अरे भाई पानी में डूबा हुआ है, जिसे पानी चाहिए ले ले पानी, ले ले पानी, ले ले पानी। अरे पानी के अंदर ही है तो क्यों रोता है पानी के लिए? हर सेल को पानी में तो डूबा हुआ है। सर खाना? अरे भाई हर पार्ट ग्रीन है, ये पार्ट ग्रीन है, ये पार्ट ग्रीन है, सबको ही ग्रीन है, अपना अपना खाना बनाओ, अपना अपना फोटोसेंस करो, किसी के भरोसे मत रहो। तो जाइलम फ्लोएम की जरूरत एल्गी में नहीं पड़ी। ब्रायो फंस गया, ब्रायो फंस गया तो ब्रायो लंबा चौड़ा थोड़ी दिखता है, मिट्टी से दबा हुआ दिखता है। कुछ टिश्यू के हेल्प से पानी को ट्रांसफर कर लिया, बस हो गए। तो ट्रैक्योफाइटा कौन कौन है? टेरिडो, जिम्नो और एंजियो। ये याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन आपकी एनसीईआरटी, ध्यान से सुनिए, एनाटॉमी चैप्टर में लिखती है, आपकी एनसीईआरटी एनाटॉमी चैप्टर में ये चीज लिखती है कि जो जिम्नोस्पर्म है और टेरिडोफाइट है, उनका जाइलम में बच्चा वेसल नाम का टिश्यू नहीं होता, वेसल नाम का टिश्यू नहीं होते। जाइलम में चार चार टिश्यू होते हैं, tracheids, vessels, xylem fibre, xylem parenchyma. लेकिन वेसल्स केवल एंजियोस्पर्म में पाया जाता है, इसलिए ब्रायोफाइट आ जिम्नोस्पर्म आपको ज्यादा नहीं दिखते, बन तो गए हैं बड़े बड़े लंबे चौड़े, लेकिन उनमें वेसल्स नहीं है, मेन पाइप नहीं है, पानी कैसे ले जाओगे? इसी तरह से आपके एनसीईआरटी एनाटॉमी में लिखती है, फ्लोएम में चार पार्ट होते हैं, sieve tube, companion cell, phloem fibre, phloem parenchyma. जो जिम्नोस्पर्म है एनसीईआरटी में लाइन ही बचा ब्लैक पॉइंट से, यहाँ सीव ट्यूब नहीं होता, सीव सेल होते हैं। यहाँ पर कॉम्पेनियन सेल भी नहीं होता, एल्बुमिनस सेल होते हैं। एनसीईआरटी में एनाटॉमी खोलिए और तीसरे पेज पे पहला लाइन यही लिखा है कि जिम्नोस्पर्म में सीव टेप के जगह सीव सेल होता है, कंपेनियन सेल भी नहीं होते, एल्बुमिनस सेल होता है। तो मैं कहूं अरे भाई तेरे पास जाइलम फ्लोएम है, बेकार वाला है, पुराना वाला है, हमारा एंजियोस्पर्म वेसल्स भी रखता है, अच्छा वाला जाइलम है, सीव ट्यूब रखता है, कॉम्पेनियन सेल रखता है, एडवांस जाइलम फ्लोएम है। अरे यही तो इवोल्यूशन है, अरे यही तो इवोल्यूशन है, धीरे धीरे अच्छा चीज आते चला गया। टेंशन किस बात की है, टेंशन किस बात की है? तो चलिए अब बताइए, यहाँ तक क्लियर है सभी को? चलो थोड़ा हैंड रेज करो भाई साहब।
चलो कुछ क्वेश्चंस करते हैं एनसीईआरटी पे, एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग कुछ क्वेश्चन करते हैं। चलिए कुछ ऐसे ग्रीन एल्गी बताइए जो, कुछ ऐसे एल्गी बताइए जो यूनिसेलुलर है। कुछ ऐसे एल्गी का नाम बताइए जो यूनिसेलुलर नेचर के हैं। एनसीईआरटी में दिया है, आप सभी को याद भी होना चाहिए, बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो बोलिएगा क्लामाइडोमोनस और क्लोरेला, क्लामाइडोमोनस एंड क्लोरेला, बहुत अच्छे से याद रखिए। Second Chlamydomonas and the chlorella. इसी क्लोरेला पे अरे मेलविन कैल्विन ने रिसर्च किया था, सी थ्री साइकिल ढूंढा गया था इसी क्लोरेला के ऊपर, तो बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए कॉलोनियल एल्गी का एग्जांपल बता दीजिए, एनसीईआरटी में एक ही है। कॉलोनियल एल्गी का एग्जांपल बता दीजिए, एनसीईआरटी में एक ही दे रखा है। आंसर बहुत आसान है, वॉलवॉक्स, ठीक है। इसे रोलिंग एल्गी कहते हैं, ये चलते हुए देखेगा, सभी लोग सब में फ्लैजेला है, एक साथ चला, एक साथ चलेगा तो लगेगा पानी में रोल कर रहा है। चलिए ठीक है, कुछ बड़े एल्गी का नाम बताइए जो 100-100 मीटर तक बड़े हैं। तो बोलिएगा एल्गी नहीं है सर, वो तो ग्रुप है, वो ग्रुप है। कौन सा है? ग्रीन एल्गी का, ब्राउन का, रेड का, बोलिए किस ग्रुप के मेंबर है ये, किस ग्रुप के मेंबर है ये? पूछा जाता है kelp is the member of brown algae, brown algae. Sir हमें नहीं दिखता क्योंकि एनसीईआरटी ने एक लाइन लिखा है, समझिए एनसीईआरटी ने एक लाइन लिखा है, अरे ब्राउन एल्गी तो रेयर कंडीशन में, एनसीईआरटी का लाइन है रेयर कंडीशन में फ्रेश वाटर में मिलेगा। एनसीईआरटी का लाइन है ब्राउन एल्गी रेयर कंडीशन में फ्रेश वाटर में मिलेगा। हमारे आसपास तो फ्रेश वाटर है तो कैसे दिखेगा? कभी आपने ब्राउन एल्गी देखा है? बोले सर नहीं दिखता, लगता नहीं होता हमारे साइड, क्योंकि एनसीईआरटी में लिखा तो है रेयर कंडीशन में मिलेगा फ्रेश वाटर में। रेयर समझ में आ रहा है ना, एक्सेप्शन का भी एक्सेप्शन। चलिए ठीक है, अब इवोल्यूशन का दूसरा तरीका समझिए, इवोल्यूशन का दूसरा तरीका समझिए। ये एल्गी आया, ये ब्रायो आए, ये टेरिडो आया, ये जिम्नो आए और ये एंजियो आया। तरीका समझिए आसानी से, ध्यान से सुनिएगा। एल्गी में मेल गैमेट्स है, ये बेचारा फीमेल गैमेट्स है, दोनों फर्टिलाइज किए, जाइगोट बना। ध्यान से सुनिएगा, पिछले क्लास में भी बताया था। ये मेल गैमेट्स है, ये फीमेल गैमेट्स है, फर्टिलाइजेशन हुआ, जाइगोट बने। एल्गी जाइगोट से एम्ब्रियो नहीं बनाएगा। जैसे हमारे अंदर में फर्टिलाइजेशन हुआ, स्पर्म ओवम फ्यूज किए, जाइगोट बना, जाइगोट से हम पढ़ते एम्ब्रियो बनता है, एल्गी में एम्ब्रियो नहीं बनेगा। गांठ बाँध लीजिए, गांठ बाँध लीजिए, एल्गी में एम्ब्रियो नहीं बनेगा। तो सर एम्ब्रियो कहाँ बनेगा? एम्ब्रियो बनेगा ब्रायो में, एम्ब्रियो बनेगा टेरिडो में, एम्ब्रियो बनेगा जिम्नो में, एम्ब्रियो बनेगा एंजियो में। एम्ब्रियो अच्छा चीज है, अच्छा चीज है, इवोल्यूशन में आगे बढ़ गया। ध्यान से सुनिए, यानी कि आपका bryo embryophyta, pterido embryophyta, gymno embryophyta, angio embryophyta, इन सभी ने एम्ब्रियो बनाया एम्ब्रियोफाइटा। एल्गी ने नहीं बनाया नॉन एम्ब्रियोफाइटा। इवोल्यूशन समझिए। रेड एल्गी बच्चा, रेड एल्गी एम्ब्रियो बनाने की कोशिश करता है, एनसीईआरटी में लिखा है रेड एल्गी एम्ब्रियो बनाने की कोशिश करता है, बना नहीं पाता है। अरे बना लिया तो तो, तो ब्रायोफाइट हो गए, नहीं बना पाता है, कोशिश किया। तो एनसीईआरटी रेड एल्गी के लिए वर्ड यूज करेगा पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट। फर्टिलाइजेशन से जाइगोट बना, उसमें कुछ चेंजेस आएँगे मोरुला ब्लास्टुला के तरह, कुछ स्ट्रक्चर बनेगा, रियल एम्ब्रियो नहीं बनेगा। तो एनसीईआरटी खोलिए और जहाँ पास रेड एल्गी है उसके लास्ट में एक पॉइंट को ढूंढिए, अंडरलाइन कीजिए, red algae post fertilization event show करेगा। नोट कीजिए और मुझे बताइए किस किस बच्चे को मिल गया। रेड एल्गी बना तो नहीं पाता एम्ब्रियो, कोशिश करता है, और एनसीईआरटी में लिखा है they show post fertilization, fertilization के बाद में कुछ स्ट्रक्चर बनाएगा, एम्ब्रियो लाइक बनाने की कोशिश करेगा, बना नहीं पाएगा। मिला सभी को? एनसीईआरटी में लिखा है पेज नंबर 34 पे। ऐसे ही एनसीईआरटी याद होता है, ऐसे नहीं याद होता। हाँ चलिए देखिए ध्यान से। तो एम्ब्रियो किसने किसने बनाया पता चल गया। एम्ब्रियो बेटा फ्यूचर का प्लांट है, फिर से मैं बोल रहा हूँ, एम्ब्रियो फ्यूचर में नया प्लांट बनाता है। एम्ब्रियो को थोड़ा प्रोटेक्ट करके रखिए, केयर कीजिए।
ब्रायो एम्ब्रियो बनाएगा, टेरिडो भी बनाएगा, जिम्नो भी बनाएगा, एंजियो भी बनाएगा। थोड़ा फोकस कीजिए एम्ब्रियो पे। जिम्नो ने क्या किया, एम्ब्रियो को एक कवरिंग से कवर कर दिया। ध्यान से सुनिए, उसने एम्ब्रियो को एक लेयर से कवर कर दिया। इस लेयर का नाम सीड कोट है, इस लेयर का नाम वही टेस्टा टेगमेंट है, सीड कोट है। एम्ब्रियो को एक बाहर के कवरिंग में कवर कर दिया और बेटा सीड बन गए। टेरिडो ने कोई कवरिंग नहीं किया, एम्ब्रियो को चारों तरफ से कवर नहीं किया कोई टेस्टा टेगमेंट से, एम्ब्रियो नहीं बना। और ये तो छोटा ही भाई है, ब्रायोफाइट भी सीड कोट नहीं बनाया, सीड नहीं बने। तो सीड बना पहली बार कहां? सर सीड बनना तो अच्छी चीज है, अंदर में एम्ब्रियो रखेंगे। अब 10-20 साल भी एम्ब्रियो खराब नहीं होगा क्योंकि सीड को डॉर्मेंसी में भेज देंगे, बोल देंगे इनएक्टिव हो जा, बैठ जा ना। तो सीड बना, जिम्नो ने भी बनाया और सीड एंजियो ने भी बनाया, इसलिए तो नाम है जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। जिम्नो स्पर्मा मतलब सीड ही तो होता है, स्पर्मा का मतलब क्या होता है? सीड। तो सीड बियरिंग कौन है? सीड किसने बनाया? सर जिम्नो ने, एंजियो ने। एंजियो चालाक निकला, एंजियो बोला भैया हम सीड तो बनाएंगे, लेकिन सीड हम फ्रूट के अंदर बनाएंगे। देखिए ये फ्रूट है, एप्पल सेब है, सेब को काटिए तो सीड मिलेगा, सीड के अंदर एम्ब्रियो मिलेगा, इसलिए इसे कवर्ड सीड कहेंगे क्योंकि फ्रूट के अंदर है ना, फ्रूट के अंदर है ना, सीड का है, फ्रूट के अंदर है तो कवर्ड सीड कहिए। अरे जिम्नो ने कोई फ्रूट ही नहीं बनाया, कोई फ्रूट ही नहीं बनाया, इसलिए इसे हम लोग नेकेड सीड कह देते हैं, इसलिए हम लोग नेकेड सीड कह देते हैं। सर फायदा क्या है नेकेड और कवर्ड में? अरे फ्रूट रहेगा तो एनिमल्स उसके तरफ अट्रैक्ट होंगे क्योंकि उसमें खाने पीने की चीज है। एप्पल आप खाते हो ना, क्यों? कश्मीर में होता है, आप मंगा के खाते हो, फायदा? अरे भाई टेस्टी है, खाएंगे, और जब खाएंगे तो सीड को फेंक देंगे, सीड को फेंक देंगे, और सीड यहां क्या करेगा? ग्रो करके नया प्लांट बनाएगा। एनिमल्स इसलिए तो खाते हैं फ्रूट को, एनिमल्स इसलिए फ्रूट को तो खाते हैं, अट्रैक्टिव होता है, खाया, सीड को पचाया भी, अंदर में डाइजेस्ट नहीं होता, बर्ड्स में डाइजेस्ट भी नहीं होते, और इजेशन के थ्रू बाहर निकल गया, कहीं दूसरे जगह चला गया, हो गया नया प्लांट बन गए। तो जिम्नो ने सीड तो बनाया लेकिन फ्रूट नहीं बनाया, इसलिए कहते हैं नेकेड है भाई।
फ्रूट के अंदर नहीं है। एंजियो कवर्ड सीड है, फ़ायदा हो गया। अरे फ्रूट के लालच में अमेरिका वाले हमसे आम मांगते, मैंगो, इंडिया वाले मैंगो भेजो, मैंगो चलाक है, जूसी बनाया, बड़ा अच्छा बनाया, अट्रैक्टिव बनाया, अमेरिका में लोग खाएँगे, गुठली को फेंक देंगे, उस गुठली में सीड है, सीड ग्रो कर जाएगा। तो जिम्नो को कौन मंगाएगा? अमेरिका वाला मंगाएगा क्या? अरे अमेरिका वाला क्यों मंगाएगा? सीड को कौन खाता है? और सीड ही खा लिया तो एम्ब्रियो ही खत्म हो जाएँगे। इसलिए एनजीओ सभी भाइयों में स्मार्ट। अब कुछ बच्चा मुझसे पूछता है, सर हमने पढ़ते हैं सर कि कसकटा प्लांट है, तो सर कसकटा प्लांट है सर, आ, ये तो पैरासिटिक प्लांट है सर, तो इसे एनजीओ में क्यों रखे? आपकी एनसीईआरटी कहती है एक प्लांट है वोल्फिया, ये दुनिया का सबसे छोटा एंजियोस्पर्मिक प्लांट है। Plant Kingdom मत बोल दीजिएगा, अरे भाई वोल्फिया सबसे दुनिया का सबसे छोटा एंजियोस्पर्मिक प्लांट है, चावल के दाने इतना बड़ा है, चावल के दाने इतना बड़ा है। तो बोलेगा सर इसको एंजियोस्पर्म में क्यों रखा? अरे भाई छोटा है या वो पैरासिटिक है ये थोड़ी डिसाइड करता है एंजियोस्पर्म है कि नहीं। अरे एंजियोस्पर्म इसलिए है क्योंकि उसने डबल फर्टिलाइजेशन किया है, एंजियोस्पर्म इसलिए है क्योंकि उसने ट्रिपल फ्यूजन किया है, एंजियोस्पर्म इसलिए है क्योंकि फ्लावर बनाया था, एंजियोस्पर्म इसलिए है क्योंकि वो फ्रूट बनाया था, एंजियोस्पर्म इसलिए है क्योंकि कवर्ड सीड है। अरे वो पैरासिटिक है, तुमसे क्या लेना देना सर, वो तो बहुत छोटा है, ग्रास तो बहुत छोटे हैं, तो एंजियोस्पर्म क्यों कहेंगे, ये तो मरे हुए दिखते हैं। अरे इसलिए कहिए क्योंकि पाँच इवेंट तो करता है, इसलिए उसे हम लोग मानेंगे एंजियोस्पर्म, क्योंकि डबल फर्टिलाइजेशन करता है, वो ट्रिपल फ्यूजन करता है, वो फ्लावर बनाता है, उसके अंदर कवर्ड सीड है, इसलिए मैं एंजियोस्पर्म कहता हूं, इसलिए मैं एंजियोस्पर्म कहता हूं, तुम्हारे लिए नहीं कहता कि सर ये तो सर वोल्फिया तो इतना छोटा प्लांट है, कहाँ एंजियोस्पर्म मानेंगे? तो छोटा मोटा इससे थोड़ी डिसाइड हो जाएगा कि वो एंजियोस्पर्म है कि जिम्नोस्पर्म है। याद रखिएगा। देखिए इवोल्यूशन में क्या हुआ, जिम्नो फंस गया। जिम्नो देखो, जिम्नो कोई अच्छा नहीं है। जिम्नो ने अपना रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर जो बनाया महाबेकार, महाबेरंग, महाबेकार स्ट्रक्चर बनाया जिसका नाम कोन्स होता है। जिम्नो ने जो रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर जिसमें पॉलन ग्रेन बनते हैं, वो कहलाता है कोन्स। इसी को एनसीईआरटी एक और वर्ड लिखता है स्ट्रोबिलस, स्ट्रोबिलस या कोन्स। अगर तुम देखोगे महाबेकार स्ट्रक्चर है, महाबेकार, ना कोई कलर है, ना इसमें कोई फ्रेग्रेंस है, महक है, ना कोई नेक्टर है। तो बच्चा पॉलन ग्रेन तो बन गए हैं, लेकिन क्या कोई पॉलिनेटिंग एजेंट आएगा? ना दिखने में अच्छा है, ना कोई कलर है, ना कोई महक है, फ्रेग्रेंस है, ना कोई नेक्टर है, और इतना बेकार है, उठा के मार दोगे किसी का सर फट जाएगा। कौन हार्ड वुडी स्ट्रक्चर होता है, एनसीईआरटी कहता है, ब्राउन कलर का होता है, कोई अट्रैक्शन नहीं है इसके तरफ, इसलिए कोई पॉलिनेटिंग एजेंट आता भी नहीं है। ध्यान से सुनिए, जिम्नोस्पर्म में पॉलिनेशन पॉलिनेटिंग एजेंट से नहीं होते, वहाँ केवल एक ही मेथड है, हवा, एयर से। पूछा जाएगा इंसेक्ट्स, बोलेगा नहीं होता, बर्ड्स नहीं होते, ये कोई भी बायोटिक एजेंट से नहीं होगा, क्योंकि बायोटिक एजेंट को अट्रैक्ट करने के लिए भाई कुछ नेक्टर पॉलन रिवार्ड तो दोगे। एनजीओ समझ गया ये ऐसा कोन के चक्कर में हम लोग मर रहे हैं, ये कोन बड़ा बेकार चीज है। अरे इसी कोन को उसने कन्वर्ट कर दिया फ्लावर में, ये थैलेमस बना दिया, ये कैलिक्स बना दिया और ये अट्रैक्टिव कोरोला बना दिया। इंसेक्ट्स को बोला आ रे भाई तू खा यहाँ आकर के, इंसेक्ट्स ले, थैलेमस में जूस है, नेक्टर है, खा यहाँ बैठ करके, फुल इंतजाम है। और जैसे ही इंसेक्ट्स आके बैठ करके खाएगा तो यहाँ से एंथर फटेगा और पॉलन ग्रेन यहाँ इंसेक्ट्स पे आ जाएगा, इंसेक्ट्स पे आ जाएगा भाई ना। इसलिए इवोल्यूशन समझिए, फ्लावर क्यों बना, इतना अट्रैक्टिव है कि हम उसे देखते रह जाते हैं। फ्लावर इतना डेलिकेट सॉफ्ट है कि इंसान क्या जानवर बर्ड सब उसकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं, और अट्रैक्ट होने से फायदा है कि पॉलिनेशन हो जाएगा। लेकिन क्या जिम्नो के तरफ आज तक कोई अट्रैक्ट हुआ है? कोई एनिमल्स नहीं, बर्ड्स नहीं, इसलिए ये इवोल्यूशन में बेकार हो गए, कोई पॉलिनेशन ही नहीं कर रहा है। बनाओ भाई जितना बनाना है, पॉलन ग्रेन बनाते नहीं हो, ए, पॉलिनेशन बायोटिक एजेंट से होगा नहीं, बेकार हो तुम, फ्रूट भी नहीं बनाते, इंसेक्ट्स क्यों आएगा तुम्हारे पास? इसलिए यही इवोल्यूशन है। और आज का इवोल्यूशन एनजीओ पे पहुँच चुका है। एनजीओ सबसे मोस्ट एडवांस्ड है। अब एनजीओ में भी इवोल्यूशन हो गया, डाइकॉट बन गए, मोनोकॉट बन गया।
आपके इवोल्यूशन चैप्टर में, क्लास ट्वेल्थ के इवोल्यूशन चैप्टर में मेंशन है, एक पेज पे Plant Kingdom करके दिया है इवोल्यूशन चैप्टर में। जूलॉजी वाले बोलते होंगे तुम लोग तो पढ़ के आया है, याद रखिएगा। तीनों एल्गी में सबसे एडवांस एल्गी है ग्रीन एल्गी। तीनों एल्गी में सबसे एडवांस कौन है? ग्रीन एल्गी। इसी ग्रीन एल्गी से एडवांस ब्रायोफाइट बन गए, एल्गी से इवॉल्व होकर के ब्रायोफाइट बन गए, ब्रायो से आगे बढ़ा टेरिडो बन गए, टेरिडो से जिम्नो बन गया, जिम्नो से एंजियो बने, एंजियो में पहले डाइकॉट बना। मोनोकॉट का देखना फिगर में आपके एनसीईआरटी में मोनोकॉट सबसे ऊपर बनाया है, जो पूरा पेज है ना क्लास ट्वेल्थ में, मोनोकॉट को देखना सबसे ऊपर बनाया गया है, यानी इवोल्यूशन में सबसे आगे है। डाइकॉट नीचे है, यानी इवोल्यूशन में वो पीछे रह गया। डाइकॉट से नीचे कौन है? जिम्नोस्पर्म। हाँ, जिम्नोस्पर्म, जिम्नोस्पर्म से नीचे कौन है? टेरिडोफाइट, टेरिडो से नीचे ब्रायोफाइट, ब्रायो से नीचे ग्रीन एल्गी। हाँ, तो ये इवोल्यूशन का ग्राफ है। तो कभी क्वेश्चन पूछा गया कि कौन एडवांस है भाई, डाइकॉट या मोनोकॉट, तो रट्टा मत मारिएगा, बोले अरे हमने इवोल्यूशन चैप्टर में पढ़ा है, इवोल्यूशन चैप्टर में मोनोकॉट यहाँ पर बना है और डाइकॉट नीचे बना है, हमने पढ़ा है। तो ध्यान से सुनिए सर, आ, मोनोकॉट तो बड़े छोटे होते हैं, सेकेंडरी ग्रोथ भी नहीं करता, मोटा भी नहीं होता है, क्यों माने हम एडवांस? अरे भाई फोटोसेंस अच्छा करता है, नाइट्रोजन फिक्सेशन ट्रांसपीरेशन कम करता है, फिजियोलॉजी अच्छा है, मोटा होना अच्छा चीज थोड़ी है। मोनोकॉट में फोटोसेंस का रेट, ट्रांसपीरेशन, नाइट्रोजन मेटाबॉलिज्म, ये सब मामले में अच्छा है, इसलिए मोनोकॉट बेटर है, डाइकॉट खराब है। हाँ, इवोल्यूशन चल रहा है, अब मोनोकॉट से भी ऊपर कोई आएगा। मोनोकॉट में भी दो तरह, C three, C four, C four plant better होगा, फोटोसिंथेसिस अच्छा करता है, इवोल्यूशन तो चलते जा रहा है। तो चलो ये इवोल्यूशन से तुमने अच्छे से रिलेट कर लिया, कोई गड़बड़ नहीं करना, कोई गड़बड़ नहीं कीजिएगा। एक चीज और सिखाता हूं आपको, ठीक है, बड़ा इंपॉर्टेंट है। पहला भाई एल्गी, फिर ब्रायो, फिर टेरिडो, फिर जिम्नो और फिर एंजियो, ये पांच भाई।
जो मैं बोलूँगा बड़ा ध्यान से सुनना। एल्गी में सेक्स ऑर्गन कैसा होगा ये हमेशा क्वेश्चन आएगा, बोलिएगा। एल्गी में जो सेक्स ऑर्गन होगा वो यूनिसेलुलर होगा और नॉन जैकेटेड होगा। एक मिनट में थोड़ा सा फोन है, मैं फोन को, हाँ अरे यार one minute one minute one, चलो पानी वानी पी लिया तुम लोगों ने, चलो देखो ध्यान से। एल्गी में जो सेक्स ऑर्गन है, हाँ वो याद रखना वो यूनिसेलुलर है और नॉन जैकेटेड है। जो भी सेक्स ऑर्गन होगा वो एक सेल का होगा और नॉन जैकेटेड होगा। एक ही एक्सेप्शन है जो सभी को याद है, कारा। ये कई बार नीट के एग्जाम में पूछा गया कि कारा का सेक्स ऑर्गन कैसा है, तो आप लिखिएगा मल्टी सेलुलर और जैकेटेड। मल्टी सेलुलर और जैकेटेड, ये नीट में सबसे फेवरेट क्वेश्चन है, ठीक है। मेल सेक्स ऑर्गन का नाम एंथेरिडियम होगा, एंथेरिडियम होगा, और फीमेल का नाम बोलिए क्या होगा, आर्चिगोनियम मत कीजिएगा, फीमेल का नाम होगा ऊगोनियम, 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 याद रखिएगा। फिर से मैं बोल दे रहा हूँ, एल्गी में सेक्स ऑर्गन एक सेल का होगा और नॉन जैकेटेड होगा। जैकेट खोल देता हूँ, नॉन जैकेटेड हो गया, बाहर से कोई कवरिंग नहीं है, एक्सेप्ट कारा जो कि मल्टी सेलुलर होगा और जैकेटेड होगा। मेल का नाम एंथेरिडियम, फीमेल का नाम ऊगोनियम। आर्चिगोनियम मत कीजिएगा क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा गया, मैं अभी तुम्हारा क्वेश्चन सेट करूँगा तो ये क्वेश्चन डालूँगा। जो ब्रायोफाइट है, सेक्स ऑर्गन मल्टी सेलुलर है, मल्टी सेलुलर है और क्या है, जैकेटेड है। ये एनसीईआरटी में ब्लैक पॉइंट से लिखा है, ये एनसीईआरटी में ब्लैक पॉइंट से लिखा है। मेल सेक्स ऑर्गन का नाम एंथेरिडियम तो है, फीमेल का नाम आर्चिगोनियम, फीमेल का नाम आर्चिगोनियम है। तो मैं तुम्हारा टेस्ट जब लूँगा तो ये क्वेश्चन डालूँगा कि इवोल्यूशन में पहली बार आर्चिगोनियम कहाँ से आता है। तो जो बच्चे ने ढंग से नहीं पढ़ा तो उसको लगेगा कि आर्चिगोनियम तो एल्गी से आया है, गलत है। आर्चिगोनियम ब्रायोफाइट से आया है, एंथेरिडियम आ चुका है एल्गी से, ब्रायोफाइट से आता है। और टेरिडो में सेम चीज रिपीट कीजिए, एंथेरिडियम और आर्चिगोनियम एकदम सेम, एनसीईआरटी में लिखा है मल्टी सेलुलर जैकेटेड, कर दीजिए, कोई डिफरेंस मत कीजिएगा। जिम्नो में Male sex organ antheridium absent है, केवल फीमेल आर्चिगोनियम प्रेजेंट है। फीमेल आर्चिगोनियम प्रेजेंट है, याद रखिएगा। और एनजीओ में भाई दोनों मेल सेक्स ऑर्गन और फीमेल सेक्स ऑर्गन दोनों एब्सेंट है, दोनों एब्सेंट है। तो मैं रिपीट कर रहा हूं, रिपीट कर रहा हूं, इवोल्यूशन में एंथेरिडियम पहले आ गया, इवोल्यूशन में एंथेरिडियम पहले आ गया, वो एल्गी से ही आ गया, तो ब्रायोफाइट में भी रहा, टेरिडो में भी रहा, जिम्नो में चला गया, पहले आया पहले जाएगा। आर्चिगोनियम देखिए लेट से आया, ब्रायोफाइट से आया, टेरिडो में भी रहेगा, जिम्नो में भी रहेगा। अरे जो लेट से आएगा लेट तक रहेगा। और एनजीओ में दोनों नहीं रहेंगे ना। लेकिन आपकी एनसीईआरटी कहती है यार सर सेक्स ऑर्गन नहीं रहेगा तो, अरे उसके जगह पे हमने स्टेमिन बना दिया ना, और फीमेल सेक्स ऑर्गन के जगह कार्पेल बना दिया ना, तो टेंशन क्यों लेते हो? अरे स्टेमिन और कार्पेल एक तरह से सेक्स ऑर्गन ही तो हो गए, रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर ही तो हो गए। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। फिर से मैं बोल रहा हूं, कारा वाला इंपॉर्टेंट है, सबसे इंपॉर्टेंट है कारा वाला क्वेश्चन। सेकेंड, सबसे पहली बार आर्चिगोनियम कहां आया? जिम्नो में आर्चिगोनियम कैसा था, था या नहीं था, एंथेरिडियम थे या नहीं थे, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। ठीक है, बाकी आप लोग स्मार्ट तो ही हो। एंड सेकेंड जो मेरा फेवरेट है एग्जाम्पल बताना, सभी के एग्जाम्पल आई थिंक सभी बच्चों को याद भी होगा, सबको रटा रखा है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले रेड एल्गी से। आई थिंक सभी बच्चों को एग्जाम्पल याद है। क्या याद रखना है बोलिए रेड एल्गी का? पोपो गोगो, पोपो गोगो। आई थिंक सभी को ये सब रटा रखा है। चलिए भाई साहब डिकोडिफाई कर दीजिए। एनसीईआरटी में चार ही एग्जाम्पल है, पोरफायरा, पॉलिसिफोनिया, जेलेडियम एंड ग्रेसिलेरिया। ये चार ही एग्जाम्पल है एनसीईआरटी में, बस चार ही एग्जाम्पल है। गोगो से अगार निकाला जाएगा क्योंकि इसके सेल वॉल में अगार, इसी से कल्चर मीडियम बनाइएगा, इसी को प्योर फॉर्म में लेते आइए तो एगारोज बन जाएगा, एगारोज बन जाएगा, जिसे आप जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में यूज कीजिएगा, बायोटेक्नोलॉजी में यूज कीजिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट है। फिर से मैं बोल देता हूं, रेड एल्गी में सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है मेल और फीमेल गैमेट फ्यूज किए, जाइगोट बना, जाइगोट एम्ब्रियो बनाने की कोशिश करेगा लेकिन बना नहीं पाएगा। They show post fertilization event, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है।
Second, male gametes female gametes oogamous है। कैसा होता है? उगेमस टाइप का। लेकिन मेल गैमेट्स यहाँ नॉन मोटाइल होगा, ये एक्सेप्शन है। उगेमस में क्या पढ़ते हैं कि मेल छोटा फीमेल बड़ी, दिख तो रहा है, मेल छोटा फीमेल बड़ी। फर्टिलाइजेशन फीमेल बॉडी के अंदर होंगे, स्पर्म फीमेल के अंदर इंटर कर जाएगा, होगा ऐसा। लेकिन मेल मोटाइल हो ये जरूरी नहीं है। रेड एल्गी में मेल गैमेट्स मोटाइल नहीं होता, पानी से, पानी में बच्चा, पानी के धक्के से, पानी के मूवमेंट से वो फीमेल तक पहुँचता है। एनसीईआरटी देखिए, तो ना रेड एल्गी खुद चलेगा, रेड एल्गी के मेंबर नॉन मोटाइल होते, ना इसका कभी स्पोर चलेगा, ना इसके कभी स्पोर मोटाइल होंगे, और ना बच्चा इसके गैमेट्स मोटाइल होंगे। हालाँकि ग्रीन एल्गी में, ब्राउन एल्गी में आइसोगेमस, एनाइसोगेमस, उगेमस होता है। ग्रीन एल्गी, ब्राउन एल्गी में आइसोगेमस भी होते हैं, एनाइसो भी होता है, उगेमस होता है। रेड बोलेगा हम केवल उगेमस करते हैं, ओनली उगेमस करते हैं, वो भी नॉन मोटाइल करते हैं। आपके ग्रीन एल्गी बोलेगा हम स्पोर बनाएँगे और स्पोर में फ्लैजेला होगा। ब्राउन एल्गी बोलेगा हम भी स्पोर बनाएँगे, हम भी फ्लैजेला रखेंगे। रेड बोलेगा हम बनाएँगे स्पोर लेकिन फ्लैजेला नहीं बनाएँगे, नॉन मोटाइल स्पोर बनाएँगे। तो क्या एनसीईआरटी में नहीं लिखा है? पढ़िए एनसीईआरटी को, रेड एल्गी में देखिए, ना खुद चलेगा, ना स्पोर चलेगा, ना गैमेट चलेगा। बड़ा इंपॉर्टेंट लाइन है। और केवल उगेमस करेगा, आइसो एनाइसो नहीं करेगा भाई। सेकेंड, सर इसका कलर रेड क्यों होता है? अरे भाई इसके अंदर क्लोरोफिल ए है, क्लोरोफिल डी है। सर क्लोरोफिल डी का रेड कलर होता है क्या? नहीं। अरे क्लोरोफिल है ग्रीन होगा, अरे क्लोरोफिल है ग्रीन ही होगा। लेकिन एनसीईआरटी में लिखा है प्रीडोमिनेंस, उनके अंदर में कुछ फाइको इरिथ्रीन नाम के पिगमेंट होंगे, वो रेडनेस देगा। एनसीईआरटी का लाइन है ना पहला, रेड एल्गी में पहला लाइन है ना, रेड एल्गी रेड कलर का है, predominance of, predominance of phycoerythrin, phyco मतलब एल्गी, इरिथ्रीन मतलब रेड, फाइकोइरिथ्रीन ज्यादा है इसलिए रेड कलर का दिखता है। इसमें कौन सी बड़ी बात? तो कुछ रेड एल्गी के बारे में भी आपने सीख लिया, याद रखिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट है।
सेकेंड आएगा ब्राउन एल्गी के एग्जांपल। चलिए भाई साहब लोग बता दीजिए फटाफट, मेरा फेवरेट वाला। सर साउथ इंडियन होटल में जाएँगे, इडली खाएँगे और प्लेट को साफ करेंगे, प्लेट को साफ करेंगे, हो गया। एनसीईआरटी में पाँच ही एग्जांपल है, इक्टोकार्पस, डिक्टियोटा, लैमिनेरिया, जहाँ से आप आयोडीन निकालिएगा। क्वेश्चन आएगा ग्वाइटर बीमारी ठीक करेंगे, सारगेसम होगा और फ्यूकस होगा, F U C U S fucus, क्योंकि बच्चा अंजीर का नाम फीकस होता है, फीकस होता है, पीपल का प्लांट का नाम फीकस होता है, पीपल का बरगद का नाम, उसका जो जीनस है ना अंजीर वाला, फीकस होता है। बच्चा कंफ्यूज होता है, सर फ्यूकस फीकस एक ही है क्या? नहीं, फीकस एक जीनस है जिसके अंदर पीपल का पेड़ आएगा, जिसके अंदर वही अपने पढ़ा है ना वास्प का रिलेशनशिप फिग प्लांट अंजीर प्लांट के साथ, तो उसका जीनस फीकस है, तो ये एंजियोस्पर्म है, ये पीपल का पेड़ आएगा, अंजीर का पेड़ आएगा, ये तो एंजियोस्पर्म है, फ्यूकस तो ब्राउन एल्गी है, फ्यूकस तो ब्राउन एल्गी है। ठीक है, तो फिर से मैं बोल देता हूं, इडली साहब में इक्टोकार्पस, डिक्टियोटा, लैमिनेरिया, आयोडीन निकालिएगा, सारगैसम, फ्यूकस। सबसे बड़ा एल्गी कहां पाया जाता है? बोलिएगा ब्राउन एल्गी, इसके मेंबर लार्ज साइज के होते हैं, उस ग्रुप को हम लोग केल्प कहते हैं। रेयर कंडीशन में फ्रेश वाटर में मिलेगा, याद रखिएगा। सर कैसा करेगा सर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन? आइसो भी करेगा, एनआइसो भी करेगा, उगेमस भी करेगा, टेंशन क्यों लेते हो? सर ब्राउन क्यों दिखता है? अरे भाई ब्राउन इसलिए दिखता है क्योंकि इसमें फ्यूकोजैंथिन है, फ्यूकोजैंथिन है, इसलिए ब्राउन दिखता है। कम फ्यूकोजैंथिन कम ब्राउन, ज्यादा फ्यूकोजैंथिन ज्यादा ब्राउन दिखेगा, हो गया। सर ग्रीन एल्गी का चलिए बताइए, ग्रीन एल्गी का शॉर्ट ट्रिक क्या मैंने बताया आपको? ग्रीन एल्गी का भाई भूल गया मैं, US has very clean very clean college, very clean college. ठीक है, चलिए फटाफट करते हैं। यूलोथ्रिक्स, स्पायरोगायरा, हैज को कट मारिए, we for Volvox कीजिए, सी फॉर क्लामाइडोमोनस और क्लोरेला भी कर दीजिए, C for Chara, C for Chara. बच्चे एक जगह कंफ्यूज होता है, सर यहाँ देखिए सर आपने बोला सर क्लामाइडोमोनस, बोले हाँ एकदम बोला, सर आपने क्लोरेला भी बोला, एकदम बोला, क्लोरेला भी बोला।
सर ये यूनिसेलुलर है, एकदम यूनिसेलुलर है, कोई दिक्कत नहीं है, दोनों एक एक सेल के हैं। सर ये यूनिसेलुलर है तो प्रोटिस्टा किंगडम में क्यों नहीं रखा? जब सर ये यूनिसेलुलर है तो हम Plant Kingdom में क्यों पढ़ रहे हैं? प्रोटिस्टा किंगडम में तो एक सेल वाले को रखा जाता था ना, तो क्लामाइडोमोनस क्लोरेला को हम प्रोटिस्टा किंगडम में क्यों नहीं रखते ना? एनसीईआरटी कहती भी है कि विटेकर ने इसे प्रोटिस्टा किंगडम में ही रखा था क्योंकि ये यूनिसेलुलर थे। हाँ, तो एक्चुअली में ये थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल पॉइंट है, एलन के मॉड्यूल में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है इसे, थोड़ा सा पढ़िएगा। एक्चुअली में हुआ क्या था, विटेकर की ये गलती थी, ये यूनिसेलुलर होने के बावजूद भी उन्होंने इसे Plant Kingdom में रख दिया था। ये यूनिसेलुलर है, उन्होंने Plant Kingdom, हम प्लांट ही किंगडम में तो पढ़ रहे हैं ना, हम कहाँ पढ़ रहे हैं? Plant Kingdom में ही तो पढ़ रहे हैं ना क्लामाइडोमोनस क्लोरेला को। लेकिन आपकी एनसीईआरटी बोलती है कि नहीं नहीं उन्होंने तो इसे कहाँ रखा था। एनसीईआरटी थोड़ी एडवांस है, एनसीईआरटी खुद से बोल देती है कि ये क्लामाइडोमोनस और क्लोरेला एक सेल का है तो उन्होंने प्रोटिस्टा में रखा, नहीं रखा था, उन्होंने Plant Kingdom में ही रखा था। ये उनकी गलती थी, ड्रॉबैक थी। चलिए ठीक है, उस पर हम लोग बात करेंगे बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में, कोई गड़बड़ नहीं करना है। सेकेंड चीज सर, ग्रीन एल्गी सबसे एडवांस है। सर क्यों? छोटा है इसलिए क्या? नहीं, अरे इसलिए एडवांस है कि क्लोरोफिल ए के साथ साथ क्लोरोफिल बी रखता है। अरे जैसा हायर प्लांट रखते वैसे ही पिगमेंट है ना। ब्रायो भी क्लोरोफिल ए के साथ बी ही रखेगा, टेरिडोफाइट भी यही रखेगा, ए के साथ बी रखेगा, जिम्नो भी सेम रखेंगे, एनजीओ भी सेम रखेगा। तो सारे किंगडम, आ, सारे ब्रायो टेरिडो जो बने हैं वो ग्रीन एल्गी से बना है, क्योंकि दोनों के पिगमेंट सेम है और दोनों के स्टोर्ड फूड मटेरियल स्टार्च ही तो है। अरे ये स्टार्च बनाता है ना, ब्रायो भी स्टार्च बनाता है, टेरिडो भी स्टार्च बनाता है, जिम्नो भी स्टार्च बनाता है, एनजीओ भी बनाता है। आपको तो मालूम है। इनके अंदर में स्पेशल कुछ स्ट्रक्चर पाए जाते हैं जो लिपिड का बना होता है, उसी के ऊपर नहीं प्रोटीन का बना होता है। एक स्पेशल स्ट्रक्चर होता है जो प्रोटीन का बना है, उसी के ऊपर में स्टार्च स्टोर्ड है, पायरिनोइड कहलाता है, पायरिनोइड कहलाता है। हो गया भाई।
तो याद रखिएगा एडवांस्ड एल्गी है, क्योंकि फ़ूड स्टोरेज स्टार्च करता है। अरे रेड एल्गी तो कुछ फ्लोरेडियन स्टार्च, ब्राउन एल्गी तो कुछ आ, पता नहीं लेमिनेरिन करता है, मैनिटोल करता है, कुछ अलग चीज़ करते हैं। ये तो बेटा हमारे तरह स्टार्च करता है ना, नॉर्मल प्लांट ब्रायोटेरिडो के तरह। सर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन आइसो भी करेगा, एनाइसो भी करेगा, उगेमस भी करेगा ना, तो बड़ा इंपॉर्टेंट है। चलिए याद रखिएगा। चलिए भाई हो गया ब्राउन एल्गी। चलिए फटाफट बताइए तो ब्रायोफाइट के एग्जाम्पल कौन कौन है? तो मेरे में से सभी बच्चों को याद है, मेरी फ़र्स्ट पोजीशन आई है सेकंड नहीं, ये है ना, मेरी फ़र्स्ट पोजीशन आई है सेकंड नहीं। चलिए डिकोडिफाई कीजिए, डिकोडिफाई कीजिए, सभी का नाम बताइए। मैंने बहुत बार आप लोगों के सब रटा रखा है, कोई भी बच्चा गड़बड़ नहीं करेगा। M for Marchantia, F for Funaria, P for Polytrichum, S for Sphagnum. Sphagnum NCERT में चार ही एग्जांपल है। मार्केंशिया याद रखिएगा, केवल ये लीवर वर्ट्स में आएगा। आपकी एनसीईआरटी ब्रायो को दो पार्ट्स में डिवाइड करेगी, लीवर वर्ट्स, मॉसेस। तो लीवर वर्ट्स में आएगा मार्केंशिया, ये तीनों, ये तीनों फ्यूनेरिया, पॉलीट्राइकम, स्फैग्नम, ये आएँगे मॉसेस में, ये आएँगे मॉसेस में। हो गए, हो गए भाई, याद हो गया सभी को, कोई गड़बड़ नहीं कीजिएगा। एक पॉइंट बता रहा हूं, बड़ा फेवरेट पॉइंट है। मार्केंशिया का फिगर देखिए तो मार्केंशिया का प्लांट बॉडी में एक ब्रांच बना है, इस ब्रांच पे मेल सेक्स ऑर्गन एंथेरिडियम है। मार्केंशिया का एक फिगर बना है, एक ब्रांच बना है जिसपे फीमेल सेक्स ऑर्गन आर्चिगोनियम है। तो ब्रांच का नाम फोर होता है, P H O R E, antheridiophore कहलाएगा क्योंकि इस ब्रांच पे एंथेरिडियम है। इस ब्रांच पे आर्चिगोनियम है, आर्चिगोनियोफोर कहलाएगा। पूरे ब्रायोफाइट में एक ही एक्सेप्शन है, हर ब्रायोफाइट में मेल और फीमेल एक ही बॉडी पे होते हैं, यानी वो मोनोशियस होते हैं, एक्सेप्ट मार्केंशिया। मार्केंशिया में देखिए मेल अलग वाले पे है, फीमेल अलग बॉडी पे है, डायोशियस है। बाकी एनसीईआरटी में स्फैग्नम का फिगर देख लीजिए, वही मेल है वही फीमेल है, वो मोनोशियस है। ऑल ब्रायोफाइट मोनोशियस है।
एक ही एक्सेप्शन है मार्केंशिया जो डायोशियस है। एनसीईआरटी में क्लास ट्वेल्थ के फ़र्स्ट चैप्टर में भी फिगर है और क्लास इलेवेंथ के भी Plant Kingdom में मार्केंशिया का फिगर है। बड़ा इंपॉर्टेंट है। हाँ तो याद रखिएगा। चलिए टेरिडोफाइट का बताइए फटाफट एक लाइन में। टेरिडोफाइट के पहले याद रखना है क्या आपको? क्लास। तो मैंने बताया दुनिया का सबसे छोटा ऑर्गेनिज्म पीपीएलओ होता है। यहाँ याद रखिए पीपीएलएस। हाँ पीपीएलएस साइलोप्सीडा, टेरोप्सीडा, निकालिए एनसीईआरटी। जिम्नोस्पर्म के जस्ट ऊपर पैराग्राफ पे पढ़िए, लाइकोप्सीडा और स्फेनोप्सीडा, चार हो गए, साइलोप्सीडा, टेरोप्सीडा, लाइकोप्सीडा, स्फेनोप्सीडा, चार क्लास एनसीईआरटी के हो गए। पीपीएलओ की जगह पीपीएलएस पढ़ लीजिए, हो गए। अच्छे से रिवाइज कर लीजिएगा। सर एग्जाम्पल नहीं बताया, एग्जाम्पल है प्लीज, और प्लीज मैं तुम्हें इतना भी प्लीज नहीं कह रहा हूं कि एस के बाद ई डाल दो। प्लीज मैं इतना भी नहीं बोल रहा हूं एस के बाद ई डाल लीजिए, प्लीज पढ़िए, पढ़ो। एस के बाद ई मत डालिएगा, इतना भी मैं नहीं बोलता तुम्हें पढ़ने के लिए, कभी मैंने बोला क्या पढ़ो। और याद रखिएगा पी फोर, ये तो याद है सभी को, साइलोटम, लाइकोपोडियम, इक्विसिटम, एनसीईआरटी में मैच कर लीजिए। A for Adiantum, S square कर लीजिए ना, बेटर होगा, क्योंकि ऊपर में एनसीईआरटी एक वर्ड लिखता है सीड हैबिट। एनसीईआरटी टेरिडोफाइट में एक वर्ड यूज करता है सीड हैबिट, बच्चा कंफ्यूज हो जाता है। कान खोल करके सुनिए, ये कभी सीड नहीं बनाएगा। सीड हैबिट है तो इसका मत मतलब मत निकाल लीजिएगा सर टेरिडोफाइट सीड बनाता होगा, नहीं, सीड नहीं बनाता है। सीड बनाना एक बड़ा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, जैसे एमबीबीएस में जाना बड़ा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है। पहले तैयारी कीजिए, फिर नीट का फॉर्म भरिए, फिर एग्जाम दीजिए, फिर मेडिकल कॉलेज जाइए। इसी तरह से सीड बनाना भी चार प्रोसेस में होता है, one two three and four. Selaginella और सेल्विनिया कोशिश करते हैं, स्लैजिनेला और सेल्विनिया ब्लैक पॉइंट में लिखा है, कोशिश करते हैं, और एक स्टेप दो स्टेप को पूरा भी कर लेते हैं, तीसरे स्टेप को भी पूरा कर लेते हैं, लेकिन सीड बना नहीं पाते। तुमने पढ़ाई की, तुमने फॉर्म भरा, एग्जाम भी दिया, 600 नंबर नहीं आए, डिस्क्वालीफाई हो गए, अगले बार करना।
तो ये कोशिश करता है, सेवेंटी परसेंट तक काम कर भी लेता है, सीड नहीं बना पाता। तो सीड हैबिट का मतलब मत निकालिए सर सीड बन गए, नहीं, सीड बनाना की कोशिश ज़रूर करता है, बना नहीं पाता। सर कौन? स्लैजिनेला और सेल्विनिया एडवांस्ड है, इन्होंने कोशिश किया। सर कोशिश के नाम पे क्या किया सर? इन्होंने दो अलग अलग साइज़ के स्पोर बना दिए, हेट्रोस्पोरस बनाया। इन लोग पाँचों बेवकूफ़ थे, Psilotum, Lycopodium, Equisetum, Adiantum, Pteris और ड्रायोप्टेरिस। सबने एक साइज़ का स्पोर बनाया, होमोस्पोरस। सीड बनाने का पहला रूल है हेट्रोस्पोरस होना चाहिए, अलग अलग साइज़ के स्पोर होने चाहिए। इसने बनाया हेट्रोस्पोरस। फिर एनसीईआरटी बोलेगा गैमीटोफाइट कुछ ऐसा होना चाहिए, बनाएगा, पूरे रूल, सब रूल को फॉलो करेगा, लास्ट में फंस जाएगा। तुम्हारे 600 नंबर नहीं आए, 580 नंबर आ गया, डिस्क्वालीफाई हो गए। ऐसे ही होता है स्लैजिनेला और सेल्विनिया के साथ। कोशिश किया, बना नहीं पाया। अरे जिस दिन बना लेगा जिम्नो नाम दे देंगे ना, जिस दिन सीट बन जाएगा उसे तो जिम्नो नाम दे देंगे। ठीक है, तो मेरे में से सारे एग्ज़ाम्पल याद हो गए, कोई गड़बड़ मत कीजिएगा। चलिए जिम्नो का बताइए और छुट्टी करते हैं। जिम्नो का मैंने बताया बच्चा, G for gymno, G for gymno, GPS C square, GPS C square, G for gymno, GPS C square, P for pteridophyte, तो मैंने प्लीज़ पढ़ो भी बनाया उसी पे, तो उसमें भी कंफ्यूज नहीं हुआ, ओ टेरिडोफाइट में कौन था, प्लीज़ पढ़ो वाला, जिम्नोस्पर्म में कौन था, जीपीएस वाला। तो कौन कौन है बोल दीजिए बच्चा। जिंको ऐसे नीटम भी आता है, लेकिन एनसीईआरटी नीटम वर्ड यूज़ नहीं करती। आपके एनसीईआरटी में कुछ फिगर बने हैं, उसमें लिख दिया नीचे में जिंकगो। सेकंड कौन है भाई? पाइनस, आपको मालूम है ना, साइकस पाइनस तो सभी बच्चा रट्टा मार रहा लिया है। इस दुनिया का सबसे बड़ा ट्री, रेडवुड ट्री, 133 मीटर वाला, सिकोया, लार्जेस्ट एनसीईआरटी में देखिए, तो ये हो गया सिकोया जिसका नाम है रेडवुड ट्री, सी साइकस, और जहाँ साइकस लिखा है एनसीईआरटी में एक वर्ड है, साइकस के अंदर में जो स्टेम होते हैं वो कुछ लिखा है बच्चा, ब्रांच अनब्रांच करके, अनब्रांच लिखोगे साइकस के अंदर में जो स्टेम है ना वो अनब्रांच है, डायरेक्टली लीफ बना देगा। हाँ, पाइनस के अंदर में ब्रांच्ड होगा, ऐसा कुछ होंगे। तो याद रखिएगा साइकस और एक का नाम है सिड्रस, सिड्रस।
एनसीईआरटी में बस यही एग्जाम्पल है, उसके अलावा कोई भी एग्जाम्पल गिवन नहीं है, कोई भी एग्जाम्पल गिवन नहीं है। लेकिन मैं अगर मानूं सर एनजीओ का एग्जाम्पल तो मैं थप्पड़ मारूँगा, एनजीओ को तो बताने की जरूरत नहीं है। अरे भैया दुनिया में जो भी प्लांट फ्लावर बनाएगा एनजीओ कहलाएगा, जो भी प्लांट फ्रूट बनाएगा, जो भी क्या करेगा ट्रिपल फ्यूजन करेगा, जो भी डबल फर्टिलाइजेशन करेगा, और जो भी कवर्ड सीड बनाएगा यानी फ्रूट के अंदर सीड बनाएगा। और एक और चीज ऐड करता हूँ, जहाँ इंडोस्पर्म ट्रिप्लॉइड होंगे वो एंजियोस्पर्म की पहचान है। इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे बात करते हैं, उसके बाद छुट्टी करते हैं, बस एक लाइन में इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट लाइन पे बात करते हैं। ये जिम्नो है, ये एंजियो है, ये जिम्नो है, ये एंजियो है। जिम्नो भी इंडोस्पर्म बनाएगा, एंजियो भी इंडोस्पर्म बनाएगा, दोनों इंडोस्पर्म बनाएँगे। सर किस लिए? अरे एम्ब्रियो को खाना देना है, देखिए ना एम्ब्रियो है, एम्ब्रियो को खाना देने के लिए इंडोस्पर्म बनता है। लेकिन एंजियो में इंडोस्पर्म आफ्टर फर्टिलाइजेशन बनेगा, आफ्टर फर्टिलाइजेशन बनेगा, क्योंकि फर्टिलाइजेशन के बाद में दो पोलर न्यूक्लियाई, एक मेल गैमेट फ्यूज होकर के थ्री एन बनाते हैं, पेन बनाता है ना पीईएन, यही पेन डिवाइड करके इंडोस्पर्म तैयार करता है। तो आफ्टर फर्टिलाइजेशन बनेगा, जिम्नो में बिफोर फर्टिलाइजेशन बन जाएँगे, बिफोर पहले ही, बिफोर फर्टिलाइजेशन बन गया, एग्जाम से पहले ही बना के बैठ गया है भैया, आला ना ड्रेस व्रेस लेकर के बैठ गया, काहे के लिए पहले मेडिकल तो क्वालिफाई कर जाते। तो ये एडवांस है भाई, अपने आप में समझिए, बेवकूफ लोग पहले ही इंडोस्पर्म बना के बैठ गया कि एम्ब्रियो को खाना देंगे। अरे भैया एम्ब्रियो तो बनने दे, फर्टिलाइजेशन से पहले बन गया। एनसीईआरटी कहेगा प्री फर्टिलाइज्ड प्रोडक्ट, और ये होगा पोस्ट फर्टिलाइज्ड प्रोडक्ट, पोस्ट। और जिम्नो में जो इंडोस्पर्म बनेगा फर्टिलाइजेशन से पहले ही बन गया, हैप्लॉइड होगा, हैप्लॉइड होगा। और यहाँ ट्रिपल फ्यूजन से बना तो ट्रिप्लॉइड होगा, ट्रिप्लॉइड होगा। सोचिए सर फायदा क्या है, एनजीओ में ट्रिप्लॉइड बन गया और यहाँ हैप्लॉइड बन गया, तो ऐसा क्या फायदा हो गया? अरे भाई ट्रिप्लॉइड है तो तीन सेट होंगे ना, ट्रिप्लॉइड। अरे डिप्लॉइड मतलब दो सेट, तो ट्रिप्लॉइड मतलब तीन सेट, यानी हर जीन तीन तीन होंगे, तीन सेट है तो तीन जीन। अरे जीन का नंबर ज्यादा तो प्रोडक्ट ज्यादा, न्यूट्रिएंट भी ज्यादा बनेंगे, खाने पीने की चीजें भी ज्यादा बनेगी, और खाना पीना ज्यादा बनेगा तभी तो एम्ब्रियो को खाना अच्छे से देगा। इसलिए इवोल्यूशन समझिए, एम्ब्रियो को भूख लगा तो हम डिप्लॉइड नहीं बनाए, हैप्लॉइड नहीं बनाए, ट्रिप्लॉइड बना दिए। सर फायदा तीन सेट है, सेट तीन है, जीन का नंबर हर जीन तीन तीन है, अगर तीन तीन है तो जीन ज्यादा तो काम भी ज्यादा, एम्ब्रियो ज्यादा काम करेगा, एम्ब्रियो को खाना ज्यादा मिलेगा, टेंशन क्यों लेते हो। तो ये बेटा जिम्नो एंजियो में डिफरेंस अच्छे से पढ़िएगा। तो आप यहाँ तक जाके अच्छे से कीजिए। और मेन लाइफ साइकिल जिम्नोस्पर्म का है, उसको बहुत अच्छे से पढ़ना है। जिम्नोस्पर्म के लाइफ साइकिल को सबसे अच्छे से पढ़ना है। और फिर मैं वो कहानी सुना दूँगा अगले क्लास में, एम्स वाली, ये तो तुम्हें है भी, ये मैं तुम्हें दे भी दूँगा क्योंकि ये ऑलरेडी तुम लोग अच्छे से जानते हो। तो मेन लाइफ साइकिल जिम्नो पढ़ेंगे, कहानी अच्छे से कीजिएगा, एम्स वाली कहानी का फादर सन स्पोरोफाइट गैमेटोफाइट बता दूँगा। और लास्ट ब्रायो और टेरिडो का एक दिन करा दूँगा, तीन क्लास में लूँगा इस वीक में, और तुम्हारा पूरा Plant Kingdom अच्छे से हो जाएगा ना। तो बहुत अच्छे से जाइए, डॉक्टर अली का एक एक क्वेश्चंस को बनाइए और ध्यान से पढ़िए। स्टार्टिंग वाले से क्वेश्चन नहीं दूँगा, फाइटोटैक्सोनॉमी और कीमोटैक्सोनॉमी, मैं एल्गी से स्टार्ट करूँगा, ब्रायो, टेरिडो, जिम्नो, एंजियो से क्वेश्चन। चलो ठीक है, फिर कर लोगे? अच्छा ठीक है, मैं इसे कोशिश करूँगा इस लेक्चर को अपलोड कर दूँ क्योंकि बहुत सारी चीज मैंने बता दिया। ऐसे मेरी एक और लेक्चर होगी।